अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। और भाई लोग क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोग अच्छे हो गए। दोस्तों एक अपडेट है मैं आपके सामने आज शेयर करूँगा कि जो लोग इंडिया से सोच रहे हैं कि भाई मैं वाया कतार चला जाऊँ, वाया बहरीन चला जाऊँ, सऊदी अरब चला जाऊँ, कैसे भी चला जाऊँ, तो आज मैं ये वीडियो उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो अपने इंडिया में हैं या दुबई में फंसे हुए हैं, तो उनको इस प्रॉब्लम में क्या करना चाहिए, जबकि अभी सारी फ़्लाइटें बंद हो गई तो उनको क्या करना चाहिए। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही साथ बेल आइकॉन घंटी का जो निशान है उसको भी दबाओ, जिससे कि सऊदी अरब की गल्फ़ की जितनी भी इन्फॉर्मेशन हम यहाँ से अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे दोस्तों, पहुँच जाए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो भाई अपने इंडिया में हैं, जो मेरे भाई अभी इंडिया में ये वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, और वो सोच रहे हैं कि भैया अभी दुबई तो बंद हो गया है और मुझे सऊदी अरब जाना है, तो मैं किस तरह जाऊं, ठीक है, वाया बहरीन चला जाऊं, वाया कतार चला जाऊं, वाया ओमान चला जाऊं, तो मेरे को जाना है तो मैं किस तरह चला जाऊं दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहूँगा ये बात, अभी आप कहीं से भी मत आओ, आप जहाँ पर हो, मैंने हर वीडियो में बताया, अभी आप ट्रैवल मत करो, आपके लिए वही सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा दोस्तों। अगर आपको समझ में नहीं आता तो दुबई वाले जो हमारे भाई हैं उनके हालात देख के आप समझ सकते हैं। जब वो आए थे तो दुबई भी ओपन ही था, लेकिन आज वो दुबई में फंस गए, उनके हालात उनसे पूछो खाली उन पर क्या गुजर रही है। अगर आपके पास पैसे फालतू के ज़्यादा हैं तो आप ट्रैवल कर सकते हैं दोस्तों, नहीं तो आप ट्रैवल ना करो। हो सकता है आप वहाँ पहुँचो, होने के बाद वहाँ भी लॉकडाउन हो, क्योंकि अभी पूरी अरब कंट्री रेड अलर्ट पे चल अलर्ट पे चल रही है पूरी कंट्री। कभी भी किसी भी कंट्री पर लॉकडाउन हो सकता है। बहुत सी कंट्रियों में तो लॉकडाउन अभी भी है, सारी फ़्लाइटें सस्पेंड कर दी गई। अब रह गई ओमान की। ओमान ने भी 10 दिन का अल्टीमेट दे दिया है दोस्तों, 10 दिन का उन्होंने टाइम दिया है, जो भी आना जाना चाहता है वो चला जाए, आना चाहता है आ जाए। 10 दिन के बाद वो पूरी तरह से सारा सब कुछ सस्पेंड कर देंगे। वैसे भी उन्होंने जो रोडवे है वो पूरा बंद कर दिया है, जो ज़मीनी स्थल था जहाँ से रोडवे गाड़ियाँ चलती थी वो सारा भी बंद कर दिया उन्होंने। अभी वहाँ से आना जाना बंद है ओमान से। रह गई फ़्लाइट की बात, फ़्लाइट का भी उन्होंने क्या बोला है कि भाई 10 दिन का हम टाइम देते हैं, जिसको भी जाना है आना है वो अपना चला जाए और आ जाए। 10 दिन के बाद हम ये फ़्लाइट अभी सारी बंद कर देंगे, ये अल्टीमेट उन्होंने दे दिया दोस्तों। तो ओमान की तो बात ही छोड़ दो, क्योंकि आप ओमान जाओगे तो आपको 15 दिन का क्वारंटाइन करना पड़ेगा, 10 दिन का उन्होंने टाइम दिया है, तो कोई एडजस्ट ही नहीं होता दोस्तों।
तो oman की तो छोड़ दो, bharain भी अलर्ट पे है पूरा, kuwait ने तो वैसे ही पहले ही सस्पेंड कर दिया है। बचा qatar, qatar भी मतलब अपडेट मतलब अलर्ट पे ही है, उन्होंने भी बहुत सी चीज़ें बंद करके रखी हुई हैं दोस्तों। तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन ये होगा कि अगर आप India में हैं तो अभी saudi अरब ना आएँ। saudi अरब आने के बारे में बिल्कुल सोचे ही नहीं, यहाँ आके कोई फ़ायदा ही नहीं है अभी, क्योंकि सब कुछ बंद है दोस्तों। जाके फंस जाओगे, पैसा खर्चा करोगे, होटल लोगे, खाना करोगे, सब पैसे की पत्थर रगड़ोगे, बस दूसरा कुछ भी नहीं। और जो हमारे भाई दुबई में फंसे हुए हैं भाइयों, आपको भी मैं ये सलाह देना चाहूँगा, आप दुबई में ही रहो। अब जो भी है जैसे भी रहो, आपको बेस्ट ऑप्शन रहेगा, आप दुबई में ही रहो, जैसे ही खुलता है वैसे ही आप फ़्लाइट लेके आ सकते हैं। बाकी हो क्योंकि अभी आप दूसरी कंट्री में भी दुबई से जाओगे, कोई भी कंट्री में चले जाओ दुबई से, आप सोच रहे हो दुबई से kuwait चला जाऊँ या qatar चला जाऊँ, कहीं भी चला जाऊँ गल्फ कंट्री में, वहाँ से वाया saudi अरब आ जाऊँ। सबसे पहली बात, आप दुबई से जाओगे तो सबसे पहले तो आपको चौदह दिन का वहाँ पे क्वारंटाइन करना पड़ेगा। चौदह दिन तो आप वो पकड़ के चलो, ठीक है। अब क्या पता आप वहाँ गए चौदह दिन कर रहे हो, उस दरमियान यहाँ से फ़्लाइट ओपन हो जाए, कुछ बोल नहीं सकते ना। तो वहाँ पे क्वारंटाइन का आपको क्वारंटाइन करना पड़ेगा, पीसीआर टेस्ट करना पड़ेगा, टिकट लेना पड़ेगा, बहुत खर्चा हो जाएगा दोस्तों आपका। तो आपके लिए भी बेस्ट ऑप्शन ये है, आप saudi दुबई में ही रहो, एयरपोर्ट पे जहाँ भी हो आप वहीं भी रहो, ठीक है। India जाके भी कोई मतलब नहीं है, India भी मत जाना, India भी जाके कोई मतलब नहीं है, आप जहाँ हो वहीं स्टे करो, यही आपके लिए बेस्ट और अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। सबके लिए यही ऑप्शन है, आप ट्रैवल मत करो अभी, कहीं का भी ट्रैवल मत करो, जहाँ भी हो वहाँ भी स्टे करके बैठो शांति से, बस यही सब तुम्हारे लिए सबसे बेस्ट है दोस्तों। क्योंकि अभी फ़्लाइट कब चालू होगी किसी को नहीं मालूम है, जैसे ही फ़्लाइट चालू होगी सारे को मालूम पड़ जाएगा दोस्तों। और India वाले तो आने की सोचे ही नहीं, कहीं भी जाने की सोचे ही नहीं, वो अपने घर में बहुत अच्छे हैं भाई हो। जाओगे बस पैसे की घसारा नुकसान होगा तुम्हारा, दूसरा कुछ नहीं, आ नहीं सकते, बस नुकसान करके वापस आ जाओगे, समझ रहे हो दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको बात मेरी अच्छे से समझ में आ गई होगी दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, वीडियो को लाइक करो दोस्तों, और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करो, और साथ ही साथ घंटी का जो निशान है उसको भी दबाओ, जिससे कि saudi अरब की गल्फ़ की जितनी भी इंफॉर्मेशन है हम यहाँ से अपलोड करें दोस्तों, सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं फिर कोई ऐसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।